Hello students, welcome to our YouTube channel आज इस वीडियो में हम लोग relation function जो हमारा first chapter है उसका one short video cover करेंगे और इसके साथ ही इस पर based कुछ MCQs भी cover करेंगे So let's start with our video तो इस topic के कुछ basics फिर से recall करते हैं चलिए देखते हैं तो सबसे पहला है कि दो non empty set अगर है A और B और अगर हमें उसका A cross B निकालना है यानि Cartesian product निकालना है तो वो कुछ इस तरह से होगा first set का first element और दूसरे set का पहला element ये हमारा एक पहला ordered pair बनेगा इसको हम लोग क्या कहते हैं ordered pair और ये पूरा जो set बना है A cross B का इसको हम लोग बोलते हैं Cartesian product तो इस तरह 1,3, 1,5 बनेगा similarly 2,3, 2,5 and then 6,3, 6,5 ये तो होगा Cartesian product लेकिन अगर हमें इसी से relation draw करना होगा तब क्या करेंगे माली जबने एक relation define कर दिया A,B such that A is greater than B for all A belongs to capital A and B belongs to capital B अब जब इस set का नाम दिया जाता है तो वो होता है capital letters से और जब भी हम उसके element की बात करते हैं तो वो हो जाएगा small letters से तो जो small A है वो denote कर रहा है set A के elements को इसी तरह small B set B के elements को तो अगर A greater than B का relation देखें तो इसी उपर वाले से इसमें क्या क्या आ जाएगा तो इसमें आना चाहिए 6,3 और दूसरा आ जाएगा 6,5 यह बता रहा है कि यहाँ पर जित्ते भी हमारे elements हैं जित्ते भी ordered pairs हैं उनमें सभी में relation कैसा है A is greater than B यानि पहला element दूसरे element से बढ़ा है ठीक है इस तरह से हम लोग relation को define करते हैं जो की होता है subset of Cartesian product चलिए आप relation के कुछ types देखते हैं जैसे की reflexive, symmetric और transitive यह तीनों एक साथ होते हैं तो हम लोग बोलते हैं उसको equivalence relation और अगर reflexive की बात की जाए तो मान लिजे एक set A है जिसके elements है 1, 2 और 3 और अगर हम A x A कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा इसी set का इसी set से दूसरी बार लिखे एक बार फिर से लिख लिजे बगल में 1, 2, 3 और फिर हम लोग यहाँ पर Cartesian product इसका बनाएंगे तो यह हो जाएगा 1, 1, 1, 2, 1, 3 इसी तरह 2, 1, 2, 2 2, 3 हो जाएगा और फिर 3, 1, 3, 2 and 3, 3 तो यह क्या हो गया A x A से हमने Cartesian product बना लिया अब अगर reflexive की बात करें चाहें तो उसमें क्या होता है कि सारे elements जित्ते भी आपको दिख रहे हैं set A में उन सभी की mirror image होगी जैसे अगर 1 है तो 1, 1 होना चाहिए तब ही वो reflexive होगा symmetric की अगर बात करें तो उसमें क्या होता है अगर A, B है तो B, A होना चाहिए यहां पर देखें for all था लेकिन यहां पर for any A, B का मतलब यह इसी के elements की बात हो रही set A के अबकी हमने B denote कर दिया इसके दूसरे element को तो यहां पर अगर A, B है यानि कि अगर 1, 2 है तो 2, 1 भी होना चाहिए तभी वो symmetric है अगर 1, 3 है तो 3, 1 भी हो गए यानि अगर 1, 3 नहीं है तो हम 3, 1 के लिए check भी नहीं करेंगे इसी तरह अगर 2, 3 है तो 3, 2 भी यानि यह वाला relation जो है वो कैसा है वो symmetric भी है ट्रांस्टिफ की अगर बात करें तो यह थोड़ा सा complicated हो जाता है अगर A, B है B, C है तो फिर A, C होना चाहिए यानि कि इसका मतलब simply देखें अगर 1, 2 है या इसी में बात कर लेते हैं अगर 1, 2 है और फिर उसके बाद 2, 3 है तो 1, 3 भी हमारे इस relation में आना चाहिए तभी वो कैसा होगा ट्रांस्टिफ तो क्या 1, 3 यहां पर आ रहा है यह देखे 1, 3 available है तो यह ट्रांस्टिफ हुआ अगर in case माली जब 1, 2 है और फिर इसका map करने वाला कोई दूसरा element है नहीं match करने के लिए यानि B, C है नहीं तो उस case में भी हम बोल देंगे कि यह relation जो हमारा वो ट्रांस्टिफ है यानि यह condition follow होगी तब तो वो ट्रांस्टिफ है इसके अलावा अगर केवल A, B होता है तब भी वो ट्रांस्टिफ माना जाएगा अब इसी में हमारा अगला topic है functions रिलेशन की बात होगी और function की अब बात कर लेते हैं और दोनों में difference क्या है वो भी देखेंगे तो सबसे पहले बात अगर हम लोग फंक्शन की करें तो function की definition आपको अल्रेड़ी पता होगी कि हर एक element की एक image होनी चाहिए और हर एक element की वो जो image होनी चाहिए वो unique होनी चाहिए यानि every x should have a y और इसके अलावा अगर हम बात करें कि यह जो image होगी वो unique होगी अब इस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसको फिर से आपको समझा देते हैं अच्छे से देखें अगर हम लोग a को one से map कर रहे हैं तो यह कुछ इस तरह से होगया a की जो image होगी वो one होगी अब यहाँ पर set आप देख रहे हैं दो हैं a है और b है capital a और capital b capital a के जो elements हैं उनको हमने small x से denote कर दिया है जो की है a b c d capital b के सभी elements यानी one two three को small y से denote कर दिया अब इसी वाले circle को या जो oval देख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं domain और यह जो इधर वाला oval आप देख रहे हैं इसके अंदर जित्ते भी elements है उनको हम लोग क्या बोलेंगे co domain बस domain के आगे को लग गया है इसी तरह हम लोग यहाँ पर अब देखेंगे दूसरा term है एक range तो range का मतलब क्या हो गया है वह elements जो की y में है और वो x से mapped है जैसे कि अगर हमने कुछ इस तरह का relation बनाया है तो अब यहाँ पर range क्या हो जाएगी और domain क्या होगी domain हो गई a b c d अभी भी वाई same है co domain हो जाएगी 1 2 3 4 यानि set b के सारे elements लेकिन range क्या होगी range विल भी जो भी elements mapped है यानि की 1 2 & 4 ठीक है यह इन्ही को आप बोल सकते हैं कि यह image है उन elements की जो की a में है तो अगर हम इनको image बोल रहे है range वाले elements को image बोल रहे है तो इस side यह क्या हो जाएगा pre image जैसे domain और co domain था वैसे image और pre image हो गया अब यहाँ पर एक term आया unique image का इसका मतलब क्या है कि हर एक element की unique image होना चाहिए यानि कि अगर हम कुछ ऐसा कर रहे है तो यह भी valid है इसका मतलब a की जो image है वो है one a, one और b की image भी one है जो की b के लिए आप में unique image है लेकिन कुछ भी ऐसा relation नहीं होना चाहिए जैसे कि अगर हम इसको थोड़ी दिर के लिए हटा दें इस तरह का कोई भी function valid नहीं होता यह relation में बाग करता है लेकिन function में नहीं इसको हम लोग क्या बोलेंगे one to many many to one वाला आप देख रहे है वो valid है लेकिन one to many यह function में नहीं होता है तो जब भी ऐसा कोई case हो जाएगा so this will not be a function तो यहाँ पर देखें क्यों यह function नहीं है इसको समझने के लिए ऐसे समझ सकते हैं कि a के पास दो images आ रही है one और two जो की possible नहीं माली जो कोई भी इंसान है उसकी अपने आप में दो शकल नहीं हो सकती इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं लेकिन many one हो सकता है हम शकल exist कर सकते हैं यानि दो लोगों की एक शकल हो सकती है दो लोग है और उनकी एक शकल हो सकती है ठीक है यह वाला valid है लेकिन किसी एक आदमी की दो शगल हो यह valid नहीं है तो इसलिए one to many exist नहीं करता है अब बात करेंगे function में एक important case की जिसको की कहते हैं invertible तो invertible function तबी होता है जब वो one one भी हो और on two भी हो यानि कुछ ऐसा case होगा जब एक element की एकी image है तो उस case में यह one one है और इसमे co domain में कोई भी element खाली नहीं है तो इसलिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे on to function यानि co domain जब range के बराबर हो जाएगी तो उस case में वो on to हो गया और अगर one one भी है और on to भी है तो उस case में हम लोग बोलेंगे it is a bijective function और bijective function क्या होते है invertible होते हैं उनका inverse निकाला जा सकता है ठीक है अब इसके बाद एक topic आपका आता है composite function और binary operation composite function काफी simple है अगर एक fx है 2x के बराबर और gx है 5x square तो अगर हमें f of gx निकालना है यानि fog of x निकालना है तो उस case में ये क्या हो जाएगा आपको gx की जगे simply given है वो लिख लीजे एक bracket के अंदर अब ये function of x में हमें क् 2x है 2x को as it is रहने दीजे और x की जगे जहां पे भी x है वहाँ पे क्या जाएगा 5x square तो यह हो जाएगा 10x square के बराबर यही इसका answer है अगर हमें g of fx निकालना है तो उस case में देखे g के अंदर हम लोग पूड़ करेंगे fx का function यानि g of 2x हो जाएगा और अब ये पूरा x की जगे हो जाएगा 2x तो अब ये क्या हो जाएगा 5 x 4 यानि कि 20x square तो इस तरह से differ करेंगे fog और golf में ठीक है इसके अलावा अगर हमें f of f निकालना है वो भी निकालना जा सकता है तो अब क्या होगा दो बार उसी function में put करेंगे यानि f at 2x हमें निकालना है यहाँ पे क् होगा x की जगे तब क्या हो जाएगा 2 as it is रहेगा और x की जगे 2x यानि 4x इसका answer आ गया तो ये है composite function अब बात करेंगे binary operation की यहाँ पे तीन major cases आएंगे commutative, associative और identity, commutative का मतलब अगर a plus b है तो b plus a ये दोनों equal होंगे आपको already पता है a into b और b into a भी equal होते है अब यहाँ इसका मतलब multiplier नहीं है इसका मतलब जो भी आपको question में function ये बने होगा कई cases में plus हो सकता है minus हो सकता है डिवाइड हो सकता है जैसा भी रहेगा associative में already आपको पता brackets का अंतर रहता है a अगर हम पहले solve कर लेते हैं और फिर cross c और फिर asterisk c अगर करेंगे तो वो उसके बराबर सब्सक्राइब करेंगे यहां पर दो केसे जाएंगे और मल्टिप्लिकेटिव इसको थोड़ा simple terms में समझते हैं मालीजे 5 लिखा है तो 5 में हम ऐसा क्या add कर दें कि हमें फिर से 5 मिल जाए बहुत ही सिंपल से question है जीरो एड कर दें इसी तरह अगर 5 लिखा है और इसमें क्य multiply कर दें कि हमें फिर से 5 मिले तो वो होगा 1 यानि हम क्या बोल सकते हैं कि 0 इसदा additive identity addition वाली identity क्या होगी 0 और 1 is multiplicative identity इस तरह कि इसके question रहेंगे अभी हम लोग MCQ में भी इसको discuss करेंगे तो अब यहां पर आपके लिए important note है important concept है इसको भी एक बार देख लिजे हो सकता है elements हमें बताना है A cross B और B cross A में तो वो होंगे N square के बराबर अगर set A और set B में दोनों में N elements common हैं तो उस case में क्या होगा दोनों के Cartesian product अगर हम लोग vice versa करके निकालते हैं A cross B और B cross A तो उनमें जित्ते common elements होंगे वो होंगे N square के बराबर इसको question सा समझते हैं महां लिजे A intersection B यानि set A और set B में जित्ते भी number of elements common है वो 50 के बराबर है N आगे लगा दिया इसका मतलब cardinal number की बात हो रही है तो अब आपको बताना है कि A cross B और B cross A यहाँ पे इसका intersection का मतलब क्या हो गया and हो गया एक तरह से तो A cross B and B cross A दोनों में किते elements common होंगे तो वो होगा 50 square के बराब तो आप से लिए कुछ MCQs देख लेते हैं इसी topic पर बिस्ट Let R be the relation in the set 1,2,3,4 given by R is equal to 1,2,2,2 till 3,2 तो आपको बताना है कि यह relation कैसा होगा तो इस case में देखे सबसे पहले आपको बताना है कि यह reflexive है symmetric है कि transitive है तो अगर हम लोग यहाँ बात करें reflexive के सारे cases क्या देख र और भी यह reflexive है ठीक है अब देखते है symmetric के लिए अगर 1,2 है तो 2,1 available नहीं है इसलिए symmetric नहीं हुआ एक भी नहीं है तो फिर मानें कहीं नहीं कि वो symmetric है ठीक है और अगला देखते है ट्रांस्टिव के लिए ट्रांस्टिव के लिए 1,2 है और इसका compare करने वाला अगर देख 1,2 है तो यह वाला 3 और यह वाला 3 मैच कर रहा है इसका मतलब 1,2 होना चाहिए जो कि already है यानि यह ट्रांस्टिव भी है इसका मतलब यह केवल symmetric नहीं है बाकि यह reflexive भी है और ट्रांस्टिव भी है तो option B यहां पर सही हो जाएगा let a be the set 123 then the number of equivalence relation 1,2 is then the number of equivalence relation containing 1,2 इसका म आपको बताना है कितने ऐसे relation होंगे equivalence जिसमें 1,2 आएगा तो अगर आप solve कर पा रहें तो इसको थोड़ा सा video pause करके try करिए तो इसमें देखे option 2 यहां पर सही होगा और क्यूंकि दो cases बनेंगे इसका देख लिए explanation case 1 में आपका simply बहुत छोटा सा set बनेगा हमेशा reflexive तो द जबरत नहीं है तो एक तो यह छोटा सा relation बन गया जिसमें 1,2 आ रहा है ट्रांस्टिप की बात करें आपको पहले अल्रेडी बताया था कि अगर 1,2 है 2,1 है तो 1,1 भी है ठीक है तो ट्रांस्टिप भी यह होगा तो इस case में एक तो यह बन गया दूसरा क्या बनेगा दूस सिमेट्रिक भी है देखे 1,2 है 2,1 है 1,3 है तो 3,1 भी है तो आपको चाहिए क्या था 1,2 यहाँ पर आ रहा है बिल्कुल और इसी तरह यह क्या होगा 2,3 है तो 3,2 तो यह कैसा relation होगा है यहाँ पर कितने relation बन रहे है जिसमें equivalence relation भी है और 1,2 भी है तो वह होगा 2 चलिए अगला question क्या आप solve कर पार है इसको try केजिए what type of relation are 1,3 4,2 2,4 2,3 3,1 on a set a containing 1,2,3,4 यह कैसा होगा reflexive तो यह हो नहीं सकता बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि 1,1,2,2,3,3,4 यह बिल्कुल exist नहीं कर रहे है symmetric की अगर बात करें तो अगर 1,3 है तो 3,1 है अगर 4,2 है तो 2,4 है 2,3 है तो 3,2 नहीं है तो इसका मतलब यह symmetric नहीं हुगा बहुत ध्यान से आपको देखना होगा trans step के लिए देखते है तो trans step के लिए अगर यहां पर 1,3 है 3,1 है तो 1,1 होना चाहिए जोकी नहीं है तो इस case में none of this हो जाएगा कुछ भी यहां पर exist नहीं कर रहा है option ds का सही हो जाएगा अब यहां पर फिर से एक important concept आया इसको mcq की तरह ही समझ लिजे अगर एक set है 1,2 जिसके element है तो how many binary operations can be defined on this set तो उसका simple सा formula होता है number of binary operation का n की power n square n क्या है मतलब जित्ते भी element है तो 2 की power 2 square यानी की 2 की power 4 which is 16 तो यह भी एक नया concept है इसको भी ध्यान से देख लिजे तो चली आगला question देखते है तो function f from a to b defined as fx is equal to 4x plus 7 where x belongs to real number तो यह कैसा होगा 1,1 तो यह हो गई होगा जहां पर हम ल हमान के चलते हैं लेकिन धीरे-धीरे वो one one prove हो जाता है और इसके अलावा यह on to भी होगा इसको solve करके देखेगा लेकिन क्योंकि option में है नहीं तो केवल हम one one ही यहां पर tick कर देंगे इस तरह से लेट किया जाता है fx1 और fx2 यानी मान लेते हैं कि दोनों की images जो हैं वो ब the number of injective functions that can be defined from set a to set b injective का मतलब क्या हो जाएगा जो one one हो तो one one यहां पर possible कितने हो सकते हैं अगर यहां पर हम थोड़ा सा permutation combination की तरह देखे रियारेंजमेंट की तरह तो यहां पर आप देख रहे हैं अगर हम a को लेके चलते हैं a के लिए आपके पास चार options है अब उन चार से एक ही utilize हुआ होगा तो बी के लिए आप बचे तीन option और सी के लिए दो बचे यानि कि टोटल आप कित्ते बना सकते हैं यहां पर 24 moving on to next question let r be a relation on set n of natural numbers defined by nrm if n divides m तो nrm को कैसे define किया गया है n divides m बताना है कि यह क्या होगा reflexive symmetric और transitive में से तो सबसे पहले simple बात करते है reflexivity इसमें क्या होता है कि अगर आपका कोई भी number है वो अपने आप से divisible तो होता ही है 5 is divisible by 5 या 5 divides 5 इसका मतलब यह क्या हो गया reflexive हो गया लिखने का तरीका देख लिजे कि एक element हम लेके चलते हैं symmetric में यहाँ पर case थोड़ा differ करेगा क्योंकि यह natural numbers की यहाँ बात की जारी तो अगर 2,8 हम मान के चल रहे हैं कि natural number है और यह belong करता है उसमें तो 2 divides 8 यह तो true है लेकिन 8 divides true तो यहाँ पर answer fraction में या decimal में आता है लेकिन आपको natural number में चाहिए जो की नहीं होगा इसलिए यह क्या होगा symmetric नहीं होगा ठीक है अगर ट्रांस्टिप की बात की जाए तो ट्रांस्टिप तो बिलकुल होगा मान लिजे कोई भी number है इसी के आगे continuation में लेते हैं 2 divides 8 and 8 divides 16 इसका मतलब 2 divides 16 यह भी होगा अब यहाँ पर भी लिखने का तरीका है कि हम लोग A, B, C, 3 elements लेके चलेंगे आप म multiples of A होगा तो multiples of A ही दिखाने के लिए हम यहाँ पर एक नया variable introduce कर देते हैं इसको ऐसे समझ लिजे कि अगर लिखा है 2 divides 8 तो हम लोग क्या बोल सकते 8 will be equal to 2P यानी 8 क्या होगा 2 के multiples में होगा जो की होता भी है 2 force 8 और इसी तरह अगर हम लोग यहाँ पर B divides C करेंगे तो उसको भी हम लोग ऐसे लिख सकते हैं C is equal to BQ एक दूसरा ले लिया variable और P और Q दोनों ही natural number होंगे अब अगर compare किया जाए तो C की जगे हम लोग यहाँ पर C is equal to BQ में B की value पुट कर देंगे जो की है A into P अब P Q क्या है यह भी product हो रहा है तो natural number ही आ रहा है तो उसको हमने R मान लिय यानि C क्या आ गया A R के बराबर इसका मरलब क्या हो गया A divide C क्योंकि C जो है वो in multiples of A है थोड़ा से इसको tricky समझना एक्जामपल लेकर समझेंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा तो यह transitive भी है और reflexive भी है केवल symmetric नहीं है तो option D यहाँ पर सही है इसके बाद अगला question काफी simple है यहाँ पर बुलाएं होना relation R is defined on a set of natural numbers as A, B such that A is equal to twice of B तो R जो है वो twice of B इस तरह से है कि A is equal to twice of B तो A is equal to twice of B यह R के लिए है इस पर ध्यान देना है तो अगर हम लोग देख रहे हैं कि B की जगे अगर हम लोग 1 put करें तो A हो जाएगा 2 अगर B की जगे 2 put करेंगे तो 4 हो जाएगा 3 put करेंगे तो 6 तो यह तो हो गया R इन्होंने पूछा है R inverse तो क्या होगा हम लोग बस domain और range को shift कर देंगे शेफल कर देंगे तो 1,2 2,4 3,6 डॉट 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 इस तरह से आ जाएगा option B ठीक है चलिए अगला question देखते हैं तो चलिए देखते हैं इसको commutative के लिए क्या करेंगे A asteric B अगर देखा जाए तो वो already definition से बोल रहा है कि A plus B plus AB के पराबर है तो अगर हम लोग B asteric A निकालेंगे तो क्या हो जाएगा B की जगे A और A की जगे B आ जाएगा तो क्या ये दोनों equal नहीं है equal है इसका मतलब ये commutative होगा चलिए अब इसी तरह associative के लिए देख लेते हैं A asteric B solve किया और फिर asteric C करते हैं A asteric B की definition देख रहा है आप उपर लिखिए A plus B plus AB और इसका asteric C से करना यानि फिर से वही operation लगेगा अब आप इसको थोड़ा सा single term लेकर treat करिएगा तब समझ में आएगा क्या कर सकते हैं हम यहाँ पर कि A asteric C let कर सकते हैं या आप D asteric C ऐसा कुछ let कर लिजए तो वो क्या होगा D plus C plus DC के बराबर तो चलिए D हमारा जो है वो लिख लेते हैं A plus B plus AB C तो as it is C रहेगा और DC में क्या हो जाएगा यह दोनों अपस में multiply हो जाएंगे यानि AC plus BC plus ABC फोड़ा सको solve कर लें तो यह हो जाएगा A plus B plus C plus AB plus BC plus ABC यह तो एक तरफ से आ गया अगर हम लोग bracket को switch कर दें A asteric B asteric C निकाल लें अगर तो अब इस case में यह हो जाएगा B plus C plus BC तो अब देखें फिर से A पहला element जो है वो A है तो यहाँ पे भी A है plus लगाया B यानि की दूसरा element तो हमारा दूसरा element अबकी यह है और फिर A B हो रहा यानि product हो रहा है दोनों का plus लगाते हुए तो यह हो जाएगा A B plus AC plus ABC फिर से देखें तो यह दोनों ही आपस में equal है इसका मतलब यह commutative भी होगा और associative भी यानि की option C आप कह सकते हैं यहाँ पे सही है fog और golf वाला already आपको बताया था simple terms में आपको अगर देखना हो है यहाँ तो f of gx अगर निकालना है gx की जगे x to the power 1 by 3 बोट किया और फिर जो आपका यहाँ पे आया है वो function of x में चला जाएगा जहाँ जहाँ पे भी x है वहाँ यानि 8 into x की power 1 by 3 और बाहर cube लगा है cube और power 1 by 3 cancel होगा यह 8x बचा के वल काफी simple था यह वला अब यहाँ पे आपके लिए कुछ questions यहाँ पे हमने दिये इन सभी questions को आप try कीजेगा screenshot ले लिजे और इसका answer आपको हमारी website पे मिल जाएगा detailed solution हमारी website पे इसका available है